प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि परियावरण की सुरक्षा जलवायू अनुकूल व्यवहार से ही की जा सकती है मुख्य मंत्री ने कहा कि प्रदेश में ग्रामिनों को गाउं में ही रोजगार उपलब्ध कराये जाने से पलायन में आईगी कमी केंद्रिय संयुक्त सचिव ने कोरवा जिले में शिक्षा स्वास सहित स्वरोजगार से जुड़े कारियों का किया निरिक्षण और देश में अब तक 174 करोड 24 लाग से अधिक टीके लगाए गए नमस्कार आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार मैं हूँ मनीश अहलवालिया और अब समाचार विस्तार से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि परियावरन की सुरक्षा जलवायू अनुकूल व्यावहार से ही की जा सकती है उर्जा और संसाधन संस्थान तेरी के विश्व सतत विकास शिकर समेलन को संबोधित करते हुए शिरी मोदी ने कहा कि जलवायू समंदी सफलकारियों के लिए परियाप्त आर्थिक साहयता की आवश्चक्ता है इसके लिए विकसेत देशों को वित्ती और प्रोध्योगी की हस्तानतरण की प्रतिबदताएं पूरी करनी होंगी प्रधान मंत्री ने कहा कि भारत के लोगों की उर्जा आवशक्ताएं अगले 20 वर्ष में दो गुनी होने की संभावना है और इससे इंकार का मतलब है लाखों लोगों को जीवन से इंकार करना energy requirements of the people of India are expected to nearly double in the next twenty years denying this energy would be denying life itself to millions successful climate action also need adequate financing for these developed countries need to fulfill their commitments on finance and technology transfer friend sustainability requires coordinated action for the global commons our efforts have recognized this interdependence through the international solar alliance our aim is one sun one world one grid we must work towards ensuring availability of clean energy from a world wide grid everywhere at all times प्रधान मंत्री ने यह भी कहा के गरिबों को समान उर्जा उपलब्ध कराना भारत की पर्यावरन नीतियों का मुख्य इस्तंब रहा है उन्होंने कहा कि भारत के लोग हमेशा प्रकृती और संस्कृति के साथ मिलकर जीवन जीते रहे हैं संस्कारों दैनिक रीती रिवाजों और अनेक फसल परवों में भारतियों का प्रकृति के साथ मजबूत संबंध दिखाई देता है उल्लेक निया की कल से शुरू हुए तीन दिवसिय शिकर संमेलन में जलवायू परिवर्तन सतत उर्जा उत्पादन और संसाधन सुरक्षा पर विचार विमर्षुक किया जाएगा मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने कहा है कि 36 गड में ग्रामिनों को गाउ में ही रोजगार मोहिया कराने के लिए राज्य सरकार द्वारा लगातार प्रयास किये जा रहे हैं और इसमें काफी सफलता भी मिल रही है और इससे श्रमिकों के पलायन में निश्चित रूप से कम ही आएगी जो भूमिहीन क्रिशत है उनको भी राजी गांधी किसान राजी गांधी भूमिहीन श्रमिक नयाय योजना के तर्थ ओला फानित होंगे लगातार गाठानों के माध्यम से लोगों को हम लोग काम दे रहे हैं रूरल इंडेश्ट्रियल पार के फी लगातार खोलते जा रहे हैं तो ऐसे में गाउं में ही जब रोजगार उपलब्द हो रहा है जंगल के छेत्रों में लगोन उपस से जुड़े हुए भिल्यू डि रायपूर के स्वामी विवेकानन विमानतल पर मीडिया से बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री ने ये भी कहा कि रभी सीजन के लिए राज्य को खाद की कम आपूर तिकी गई है इससे फसलों का उत्पादन निश्चित रूप से प्रभावित होगा केंद्रिय विद्यूत मंत्राले के संयुक्त सचिव और आकांक्षी जिला कोरबा के प्रभारी रगुराज माधव राजिंद्रन ने कोरबा प्रवास के दोरान जिले में शिक्षा स्वास्थ सहित स्वरोजगार से जुड़े कारियों का निरिक्षन किया इस दोरान कोरबा कलेक्टर रानु साहु ने शिरी राजिंद्रन को वनांचलक्षेतर करतला इस्तित सामुदाइक स्वास्थ केंद्र में स्वास्थ व्यवस्था के साथ ही जिले में स्वरोजगार के लिए गौठानों में किये जा रहे कारियों की जानकारी थी इस असर पर शुरी राजिनरन ने कहा कि कोर्बा जिले में केंद्र सरकार की मन्शा के अनुरूप शिक्षा, स्वास्त और स्वरोजगार की दिशा में बहतर काम किया जा रहा है जो सराहनियों है इसमें अलग अलग जो पहलू है वो देख रहे हैं जैसे आंगलमडी का है और CHC है स्कूल्स है सबी जो है जैसे एक अप्रादविंग तोर पे जो है कैसे कारिय हो रहा है उसको देख रहा है श्री राजेंडरन ने आत्मनन अंग्रेजी माध्यम स्कूल का आकस्मिक निरिक्षन करने के साथ ही कोरबा के कोसा प्रसंसकरण केंदर में पहुँचकर कोसा प्रसंसकरण और इससे महिलाओं को मिल रहे स्वरोजगार की भी जानकारी ली और समाचार का सिलसला आगे भी जारी रखेंगे फिलहाल देते हैं छोटा सा विराव तीन महिने में पैसे डवल वाँ फास्ट और हाई रिटर्न्स भी क्या स्कीम है कल तो नहीं ती है और कल होगा भी नहीं तुने कभी पांच और में डवल सेंचरी वारी है एसे स्कीम के बहकावे में आके हम धोखा खा सकते हैं और RBI कहता है अपना पैसा सुरक्षित रखो और समझदारी से निवेश करो अगर ज्यादा रिटर्न की पिछे भागोगे तो रिस्क भी उतनाई उठाओगे और पास्ट रिटर्न से बचके और पास्ट बॉलिंग से RBI कहता है जानकार बनिये सतर करहिए और ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका दूर दर्शन समझार में राश्ट्र व्यापी कोविड टी का करण अभ्यान के अंतरगत अब तक 174 करोड 24 लाग से अधिक टी के लगाए जा चुके हैं इधर 36 गड़ में भी कोरोना से बचाव के लिए टी का करण अभ्यान जोर शूर से जारी है प्रदेश में अब तक 3 करोड 71 लाग 99 लाग से अधिक कोरोना रोधी टी के लगाए जा चुके हैं इन में से 2 करोड 7 लाग 50 लाग से अधिक लोगों को टी के की पहली खुराक और 1 करोड 6 लाग 99 लाग से अधिक लोगों को टी के की दोनों खुराक दी जा चुकी हैं वहीं 3,49,000 से अधिक लोगों को बूस्टर डोज भी लगाई गई है इस बीच प्रदेश में कोरोना संक्रमन की दर लगातार घट रही है प्रदेश की पॉजिटिविटी दर 1.37 प्रतिशत पर पहुँच गई है प्रदेश में कल 433 व्यक्ती ही कोरोना संक्रमित पाए गए और वर्तमान में 4,800 से अधिक कोरोना मरीजों का इलाज विभिन अस्पतालों या होम आइसोलेशन में चल रहा है वहीं देश में फिलहाल 3,32,000 से अधिक कोविड रोग्यों का उपचार चल रहा है इस बीच देश में कोरोना से स्वस्थ होने की दर भी 98.03 प्रतिशत हो गई है केंदर सरकार की जल जीवन मिशन योजना के तहट अब ग्रामिनक शित्रों में घरों में नल के माध्यम से पानी पहुँचना शुरू हो गया है इस से ग्रामिनों को पेजल की समस्या से निजात मिली है इस मिशन के तहट बलरामपुर जिले के ग्रामिन लाखों में भी लोगों के घरों तक नल के माध्यम से पानी पहुँचाया जा रहा है जिले के पहुँच महीन अक्षेत्रों के ग्रामीनों ने बताया कि पहले पानी के लिए उन्हें काफी दूर जाना पड़ता था लेकिन अब जल जीवन मिशन के तहट घरों में नल कनेक्शन दिये जाने से पानी की समस्या से राहत मिली है हम लोग के हाँ पीने का पानी दू दू से लाकर पीते थे लेकिन अब सरकार ने हमारे यहां बस्ता बना दी है पानी घर तक पहुचा दिया है और पानी के लिए भटकना नहीं पड़ता है हम लोग पानी के लिए आराम मिल गया है पहले नल इसकुल गरांड में ही लगा है तो पहले इसमें का पानी लाल कलर में टायप से निकलता था और पहाड़ी चेत्र होने के कारण यहां का पानी पीने लाग भी नहीं था तो चुकि अभी के सिती में तीन चार मुहिना हो गया है पीची और क्रेडा विभाग के द्वारा ये जो बोर लगा हुआ है तो इसके माध्यम सभी पीने के लिए हम लोगों को प्रयाप्त मातरा में सही पानी मिल जाता है इस बारे में कलेक्टर कुंदन कुमार ने बताया कि क्रेडा और पीची विभाग की मदद से जल जीवन मिशन के तहट जिले के सुदूर ग्रामिन अलाखों में के घरों में नल के माध्यम से पेजल की आपूरती की जारी है और आने वाले समय में शाहसन द्वारा दिये गए लक्ष को भी जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। पानी की व्यवस्था को पाईप के माध्यम से घर घर तक पहुचाने का लक्ष रखा गया है। चतीजगड के प्रयाग राज के नाम से प्रसिद्ध धार्मिक नगरी राजिम में माघी पुन्नी मेले के शुरुवात हो गई है। विधान सभा अध्यक्ष डॉक्टर चरंडास महंत ने कल मुख्य मंच पर भगवान राजीव लोचन की प्रतिमा की समक्ष दीप प्रज्वलित कर मेले का विधिवत शुभारंब किया। इस अवसर पर विधान सभा अध्यक्ष ने कहा कि हम सब के लिए गर्व की बात है कि 36 गड़ में भी प्रयाग राज की तरह राजीम लोचन है। हमारे पुर्वजों ने जो सपना देखा था उसे हमें पूरा करना है। धर्मस्व मंतरी तामरजच साहु ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि संत समागम के अवसर पर बड़ी संख्या में साधु संतों की उपस्तिती जरूर नजर आएगी। वहीं आपकारी मंतरी कवासी लख्मा ने बताया कि राजिम माघी पुन्नी मेले के दौरान रायपूर धमतरी और गरियाबंद जिले की कुछ शराब दुकानों को बंद रखने का निर्णे लिया गया है। इस लिए मुक्य मंतरी मेले महाश शिवरातरी तक चलेगा। मेले इस थल पर प्रशासन द्वारा सुरक्षा के कड़े प्रबंद किये गए हैं। वहीं शुरद्धालों और दर्शनार्थियों की स्तुविधा के लिए कई व्यवस्थाएं भी की गई हैं। उधर महासमुन जिले के महानदी तट परिस्थित पूरा तात्विक एतिहासिक नगरी सिर्पूर में सिर्पूर महुत्सव का आयोजन किया जा रहा है। संसद्य सचीव विनोज चंद्राकर ने दीप प्रज्वलित कर इस दो दिवसिय सिर्पूर महुत्सव का शुभारंब किया। इस उसर पर श्री चंद्राकर ने कहा कि इस बार महुत्सव केवल दो दिनों का है लेकिन आने वाले साल में इसे तीन दिनों तक किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि शासंद्वारा सिर्पूर का काया कल्प किया जा रहा है ताकि विश्व धरोहर के मानचित्र में इसे शामिल किया जा सके। कलेक्टर निलेश कुमार्क शिर सागर ने बताया कि शिर्पूर एक पुरा तात्विक धरोहर है। इसे संग्रक्षित करने और समारने के लिए राज शासंद्वारा कार्ययोजना बनाई गई है। पूरा प्लाइनिंग किया गया है। उसको भी समारा जाएगा सवर्दन किया जाएगा। और अध्राश्ट्री लेवल पे इंटरनेशनल स्कर पे सिर्पूर की और पहचान निर्मित करने के लिए कुछ कारेकरम भी किये जाए। सिर्पूर महत्सौमे स्थानिय और रायपूर के कलाकारों ने सांस्कृतिक कारेकरम प्रसूत किये। और महत्सौमे कला जथा द्वारा विभिन्न योजनाओं का प्रदर्शन भी किया गया। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ नमस्कार।